नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। साथ ही एक बार फिर से स्वागत है the India news के अंदर। दोस्तों लेकर आ चुके हैं आज का महा opinion poll. दोस्तों आप सभी को बता दें कि gujarat के अंदर किसकी बनने जा रही है सरकार, और दोस्तों gujarat के अंदर जो परिवर्तन आए हैं उनको देखते हुए आखिरकार दोस्तों कुछ ना कुछ तो बदलाव हो सकते हैं। वही दोस्तों देखा जाए तो जनता सर्वे के मुताबिक आज विधानसभा चुनाव होते हैं gujarat के अंदर, तो किसकी बनेगी सरकार आखिरकार दोस्तों देखना बाकी है। और दोस्तों देखते हैं कि जो इस बार जनता सर्वे के अंदर जिन लोगों ने पार्टिसिपेट किया था और अपने अपने वोट दिए थे, उनके अंदर हमारे चैनल के जनता सर्वे के अंदर किन किन लोगों ने किस किस पार्टी को सपोर्ट किया है, इसके बारे में हम आप सभी को इस वीडियो के बारे में बताने वाले हैं। पर दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे कि जो पिछली बार कमेंट्स के अंदर जो जनता सर्वे के वोटिंग हुई थी उसके अंदर जो आप लोगों ने वोट किए थे, क्या कितने परसेंटेज लोग कौन सी पार्टी को सपोर्ट करते हैं और gujarat में किसकी सरकार बन सकती है इस बार। दोस्तों यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ पर आम आदमी पार्टी इस बार जोर ले रही है, क्योंकि दोस्तों आम आदमी पार्टी कई राज्यों में इस बार अपनी पार्टी को प्रवेश करा दिया है। पर दोस्तों यहाँ पर gujarat की बात की जाए तो gujarat के अंदर भी आम आदमी पार्टी ने पार्टिसिपेट कर लिया है। और दोस्तों यहाँ पर शुरुआत कांग्रेस से की है, पर दोस्तों यहाँ पर आम आदमी पार्टी किसी से बिना गठबंधन के यहाँ पर उतर चुकी है। पर दोस्तों आपको बता दें कि पहले यहाँ पर दो ही पार्टियां थी, जो कि BJP और कांग्रेस, इन दोनों पार्टियां ही अपना चुनाव लड़ती थी और काफी कांटे की टक्कर होती थी। पर दोस्तों इस कांटे की टक्कर में एक पार्टी ने और अपना दलील को पेश किया, यानी कि अपने आप को यहाँ पर रख दिया है। अब दोस्तों आखिरकार जानेंगे कि यहाँ पर आम आदमी पार्टी बीच में खेत बनकर आने वाली इस पार्टी को क्या मिलेगा यहाँ पर। पर दोस्तों gujarat के बारे में बात की जाए तो यहाँ पर gujarat के अंदर BJP सरकार मौजूद है और पिछली बार हम सबने देखा था कि किस तरह से BJP ने कांग्रेस को पछाड़ कर अपनी सीट बनाई और अपनी जगह पक्की कर ली थी gujarat के अंदर, और gujarat की एक सौ सीटों के ऊपर अपना हुक्का जमा लिया था। पर दोस्तों यहाँ पर अब कॉम्पिटिशन के अंदर एक और पार्टी ने यहाँ पर दलील दी है जो कि काफी सीटें काटने वाली हैं कांग्रेस और BJP का। मतलब यहाँ पर जो पहले कांग्रेस और BJP के बीच में जो सीटें का वोटिंग होती थी, अब उनमें से कुछ सीटें आम आदमी पार्टी खाते में भी जा सकती हैं और यहाँ पर तीनों पार्टियों के बीच इन एक सौ सीटों का अच्छा खासा बंटवारा हो सकता है। पर दोस्तों इस जनता सर्वे के बीच जाने उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने हमारे इस चैनल the India news को नीचे लाल बटन दबा के सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी के अभी नीचे लाल बटन दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लें। दोस्तों ऐसे में क्या आपको opinion poll से संबंधित तमाम जानकारी हमारे इस वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंचाते रहेंगे और आपको मिलती रहेंगी। और दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगे कमेंट बॉक्स में आकर जरूर बताएगा और आप कौन सी पार्टी को सपोर्ट करते हैं ये भी दोस्तों कमेंट बॉक्स में आकर हमें बता दीजिएगा और अपनी पार्टी का नाम जरूर लिखिएगा और आप कौन से राज्य, जिले और शहर से रहने वाले हैं ये भी हमें बता दीजिए ताकि कौन कौन से जिले से और कौन कौन से राज्य से किस किसी पार्टी को सपोर्ट सबसे ज्यादा मिल रहा है हमें भी देखने को मिल सके। और दोस्तों अगली कमेंट जनता सर्वे के अंदर आपकी भी होनी चाहिए। पर दोस्तों यही gujarat में किसकी बनेगी इस बार सरकार, जानते हैं पहले जिले के बारे में। अहमदाबाद की इक्कीस सीटों के बारे में बात की जाए तो यहाँ पर इक्कीस में से BJP को बारह सीटें मिलती हुई दिखाई दे रही है, जबकि आम आदमी पार्टी को सात, तो वहीं कांग्रेस को दो सीटें मिल रही हैं तो अन्य खाते में जीरो। पर दोस्तों यहाँ पर अमरेली की पांच सीटों के बारे में बात की जाए तो यहाँ पर पूर्ण बहुमत BJP को तीन सीटों का जा रहा है, जबकि आम आदमी पार्टी दो सीटों के साथ सहमत है। पर दोस्तों यहाँ पर कांग्रेस पार्टी और अन्य पार्टी खाते में जीरो जीरो सीट जाती हुई दिखाई दे रही है। पर दोस्तों यहीं पर आनंद की सात सीटों के बारे में बात करें, यहाँ पर सात में से BJP को बड़ा बहुमत चार सीटों का मिल रहा है, जबकि यहाँ पर आम आदमी तीन के साथ सहमत होंगी और अपनी लीड को आगे बढ़ाएंगी। पर दोस्तों यहाँ पर कांग्रेस को फिर से जीरो तो अन्य खाते में जीरो। वहीं गुजरात की तैंतीस सीटों के बारे में बात की जाए तो यहाँ पर BJP को उन्नीस सीटें का बहुमत मिलता हुआ दिखाई दे रहा है, जबकि यहाँ पर आम आदमी पार्टी को सिर्फ बारह सीटें मिल रही हैं। तो दोस्तों यहाँ पर कांग्रेस को भी दो सीटों का पूर्ण बहुमत मिल रहा है, जबकि अन्य खाते में जीरो। पर दोस्तों हम यहीं पर अगले जिले के बारे में बात करें तो अरावली की तीन सीटों में से यहाँ पर BJP को एक सीट जाती हुई दिखाई दे रही है, जबकि आम आदमी पार्टी को दो, तो वहीं कांग्रेस को भी दो सीटें जाएगी। जबकि यहाँ पर बनासकांठा की नौ सीटों के बारे में बात की तो यहाँ पर नौ में से BJP को चार का बहुमत मिलेगा, जबकि बराबर में आम आदमी पार्टी को भी चार सीटें मिलेगी, जबकि यहाँ पर कांग्रेस को एक ही सीट मिलेगी और अन्य खाते में जीरो। पर दोस्तों यहाँ पर भरूच की पांच सीटों में से यहाँ पर BJP को दो सीटें ही मिल रही हैं, जबकि यहाँ पर पूरा बहुमत BJP को तीन सीटों का मिल रहा है, जबकि कांग्रेस खाते में जीरो तो अन्य खाते में जीरो। पर दोस्तों यहाँ पर गुजरात की पचास सीटों के बारे में बात की जाए तो यहाँ पर BJP को छब्बीस सीटें मिलती हुई दिखाई दे रही हैं, जबकि यहाँ पर आम आदमी को इक्कीस सीटें मिल रही हैं। पर दोस्तों यहाँ पर कांग्रेस को तीन सीटें ही मिल रही हैं और अन्य खाते में जीरो। इसी के साथ हम अगले जिले के बारे में बात की जाए तो भावनगर की सात सीटों में यहाँ पर BJP को चार का बहुमत मिल रहा है, जबकि आम आदमी पार्टी को दो सीटें मिल रही हैं। पर दोस्तों यहाँ पर कांग्रेस को फिर से जीरो तो अन्य खाते में एक सीट जाएगी, जबकि वडोदरा की दो सीटों के बारे में बात की जाए तो यहाँ पर दो की दो सीटों का पूर्ण बहुमत, सारा का सारा बहुमत BJP को जाता हुआ दिखाई दे रहा है, जबकि यहाँ पर आम आदमी और कांग्रेस और अन्य खाते में जीरो जीरो सीट ही जाती हुई दिखाई दे रही है। पर दोस्तों यहाँ पर छोटा उदयपुर की तीन सीटों के बारे में बात की तो यहाँ पर BJP को दो सीटें जाती हुई दिखाई दे रही है, जबकि यहाँ पर आम आदमी को एक, तो वहीं कांग्रेस को जीरो तो अन्य खाते में जीरो। वही दोस्तों इसी के साथ गुजरात की बासठ सीटों के बारे में बात की जाए तो यहाँ पर बासठ में से BJP को चौंतीस सीटों का पूर्ण बहुमत मिल रहा है, जबकि यहाँ पर आम आदमी को चौबीस सीटें मिल रही हैं, तो कांग्रेस को तीन और अन्य खाते में एक सीट जाती हुई दिखाई दे रही है। दोस्तों इसी के साथ अगले जिले के बारे में बात की जाए तो देवभूमि द्वारका की दो सीटों के बारे में बात की, दो की दो सीटें BJP खाते में जाती हुई दिखाई दे रही हैं, जबकि यहाँ पर आम आदमी को जीरो तो वही कांग्रेस को जीरो और अन्य खाते में भी जीरो। पर दोस्तों यहीं पर दाहोद की छह सीटों में से BJP को तीन जाएगी तो यहाँ पर आम आदमी दो के साथ सहमत है। पर दोस्तों यहाँ पर कांग्रेस को एक ही सीट मिलेगी और अन्य खाते में जीरो। पर दोस्तों यहाँ पर डांग की एक सीट के बारे में बात की तो यहाँ पर एक की एक सीट आम आदमी अपने नाम करेगा, जबकि यहाँ पर BJP और कांग्रेस और अन्य खाते में जीरो जीरो। पर दोस्तों यहाँ पर गुजरात की इकहत्तर सीटों में से BJP को यहाँ पर उनचालीस सीटों का पूर्ण बहुमत और लीड मिल रही है, जबकि आम आदमी पीछे ही सत्ताईस सीटों पर है, वही कांग्रेस चार पर है तो अन्य खाते में एक। दोस्तों हम इसी के साथ अगले जिले के बारे में बात करें तो गांधीनगर की पांच सीटों में से यहाँ पर BJP को दो सीटें जाती हुई दिखाई दे रही है, जबकि यहाँ पर आम आदमी को सिर्फ तीन, तो वही कांग्रेस को जीरो तो अन्य खाते में जीरो। वही दोस्तों इसी के साथ हम गिर सोमनाथ की चार सीटों के बारे में बात की यहाँ पर BJP और आम आदमी पार्टी को दोनों को दो दो सीटों का पूर्ण बहुमत मिल रहा है, जबकि यहाँ पर कांग्रेस और अन्य खाते में ज़ीरो ज़ीरो। वही दोस्तों जामनगर की पांच सीटों में से यहाँ पर BJP को दो सीटों का बहुमत मिल रहा है, जबकि आम आदमी को सिर्फ तीन। तो वही दोस्तों कांग्रेस को जीरो तो अन्य खाते में भी जीरो। वही दोस्तों इसी के साथ gujarat की पचासी सीटों में से यहाँ पर BJP खाते में पैंतालीस सीटें जाती हुई दिखाई दे रही है, जबकि यहाँ पर आम आदमी पैंतीस सीटें लेकर खुश है। पर दोस्तों यहाँ पर कांग्रेस को निराशा देखने को मिल सकती है चार सीटों पर, तो अन्य खाते में एक। वही दोस्तों इसी के साथ हम अगले जिले के बारे में बात करें तो जूनागढ़ की सात सीटों में से यहाँ पर BJP को चार तो आम आदमी को एक, कांग्रेस को जीरो तो अन्य खाते में जीरो। वही कच्चा की छह सीटों में बारे में बात की जाए तो यहाँ पर BJP को दो सीटें मिल रही है, जबकि आम आदमी को चार, तो वही कांग्रेस को जीरो अन्य खाते में जीरो। पर दोस्तों यहाँ पर खेड़ा की छह सीटों में से यहाँ पर BJP को पांच सीटें मिलती हुई दिखाई दे रही है, जबकि आम आदमी को सिर्फ एक के हिस्से ही खुश होना पड़ेगा। पर दोस्तों यहाँ पर कांग्रेस और अन्य खाते में जीरो। पर दोस्तों यहाँ gujarat की एक सौ दो सीटों में से यहाँ पर BJP को छप्पन सीटों का पूर्ण बहुमत मिल रहा है, जबकि आम आदमी को इकतालीस, तो वही कांग्रेस को चार, तो अन्य खाते में एक सीट जाती हुई दिखाई दे रही है। दोस्तों हम इसी के साथ अगले जिले के बारे में बात कीजिए तो महिसागर की सात सीटों में से यहाँ पर BJP को तीन सीटें जाएगी, जबकि आम आदमी दो के साथ खुश है। वही दोस्तों कांग्रेस और अन्य खाते में भी एक एक सीट का प्रवेश होगा। वही दोस्तों मोरबी की तीन सीटों में से यहाँ पर BJP दो लेगी तो आम आदमी पार्टी एक के साथ खुश है। पर दोस्तों यहाँ पर कांग्रेस और अन्य खाते में जीरो। वही दोस्तों नर्मदा की दो सीटों के बारे में बात की तो दोनों में बंटवारा होगा और BJP और आम आदमी को एक एक सीट मिलेगी, तो कांग्रेस और अन्य खाते में जीरो। वही दोस्तों इसी के साथ gujarat की एक सौ सत्रह सीटों में से यहाँ पर BJP को चौसठ सीटें मिलेगी, जबकि आम आदमी छियालीस सीटें लेकर खुश है। पर दोस्तों वही कांग्रेस को पांच तो अन्य खाते में दो। इसी के साथ हम अगले जिले के बारे में बात की जाए तो नवसारी की चार सीटों में से यहाँ पर BJP को दो सीटें मिल रही है, जबकि आम आदमी पार्टी को भी बराबर में दो सीटें ही मिलेगी। पर दोस्तों वहां पर कांग्रेस और अन्य खाते में जीरो। वही दोस्तों पंचमहल की पांच सीटों में से यहाँ पर BJP दो सीटें लेगी, पर दोस्तों आम आदमी भी एक दो सीटें ही लेगी। पर दोस्तों यहाँ पर कांग्रेस को जीरो तो अन्य खाते में एक सीट जाएगी, जबकि यहाँ पर पठान की चार सीटों में से यहाँ पर BJP को दो सीटों का पूर्ण बहुमत मिल रहा है, जबकि आम आदमी और कांग्रेस को एक एक सीट का बराबरी है। वही दोस्तों अन्य खाते में जीरो। वही gujarat की एक सौ तीस सीटों में से यहाँ पर BJP को सत्तर सीटों की लीड मिल चुकी है, जबकि आम आदमी इक्यावन पर है। वही दोस्तों कांग्रेस छह पे है तो अन्य खाते में तीन। वही दोस्तों हम इसी के साथ अगले जिले के बारे में बात करें तो पोरबंदर की दो सीटों में से यहाँ पर BJP को एक तो आम आदमी को जीरो, वही कांग्रेस को एक सीट मिलेगी, जबकि अन्य खाते में जीरो। वही राजकोट की आठ सीटों में यहाँ पर BJP को तीन मिलेगी, जबकि आम आदमी को सिर्फ चार, तो वही कांग्रेस को एक तो अन्य खाते में जीरो। पर दोस्तों यहाँ पर साबरकांठा की चार सीटों में से BJP और आम आदमी को दो दो सीटें मिलती हुई दिखाई दे रही है, जबकि अन्य और कांग्रेस के खाते में जीरो। वही gujarat की एक सौ चौवालीस सीटों में से यहाँ पर BJP को छिहत्तर सीटें मिल रही है, जबकि आम आदमी सत्तावन सीटों के साथ खुश है, तो वही कांग्रेस को आठ तो अन्य खाते में तीन। इसी के साथ हम अगले जिले के बारे में बात करें तो सूरत की सोलह सीटों में से यहाँ पर BJP को सात तो आम आदमी को भी सात, तो कांग्रेस को दो तो अन्य खाते में जीरो। वही दोस्तों सुरेंद्र नगर की पांच सीटों में से यहाँ पर BJP को तीन तो आम आदमी को दो, कांग्रेस को जीरो तो अन्य खाते में जीरो। वही दोस्तों तापी की दो सीटों में से दो की दो सीटें आम आदमी को जाएगी, जबकि बाकी पार्टी को जीरो। वही दोस्तों gujarat की एक सौ तिरसठ सीटों में से यहाँ पर BJP को छियासी सीटें मिलती हुई दिखाई दे रही है, जबकि यहाँ पर आम आदमी को अड़सठ तो वही कांग्रेस को दस तो अन्य खाते में तीन। इसी के साथ हम अगले जिले के बारे में बात की तो वडोदरा की दस सीटों में से यहाँ पर BJP को तीन सीटों का पूर्ण बहुमत मिल रहा है, जबकि यहाँ पर आम आदमी को छह तो वही कांग्रेस को एक तो अन्य खाते में जीरो। पर दोस्तों यहाँ पर वलसाड की पांच सीटों में से यहाँ पर BJP को दो सीटें जाती हुई दिखाई दे रही है, जबकि आम आदमी को तीन तो वही कांग्रेस को जीरो तो अन्य खाते में जीरो। पर दोस्तों यहीं पर आप सभी को बता दें कि gujarat की एक सौ बयासी सीटों में से यहाँ पर BJP को इक्यानवे सीटें मिलती हुई दिखाई दे रही है, जो कि जीत का आगाज कर रही है। पर दोस्तों यहीं पर आम आदमी पार्टी को सिर्फ स्वतंत्र सीटें मिलती हुई दिखाई दे रही है, जो कि अच्छी खासी लीड दिखाई दे रही है। पर दोस्तों यहाँ पर पूर्ण कांग्रेस पार्टी को सिर्फ ग्यारह सीटें ही मिल रही हैं gujarat के अंदर और अन्य खाते में तीन। दोस्तों आप सभी को बता दें कि gujarat के अंदर एक बार कोई पलटवार नहीं हो सकता है और कोई फेर बदलाव देखने को नहीं मिल रहा है। जनता सर्वे के हिसाब से इस बार भी gujarat के अंदर BJP अपनी सरकार की मजबूती को बढ़ा सकती है और एक बार और जीतकर अपनी पार्टी को पूर्ण प्रयास कर सकती है, सेवा का मौका मिल सकता है gujarat के अंदर BJP को एक बार फिर से। वहीं आम आदमी अपने डेब्यू के अंदर स्वतंत्र सीटें लेकर हार का मुंह देख रही है, पर स्वतंत्र सीटें लेकर कांग्रेस को और भी पीछे धकेल दी है, तो वही कांग्रेस को सिर्फ ग्यारह सीटें ही मिल रही हैं। पर दोस्तों यहाँ पर अन्य खाते में भी तीन ही सीटें जा रही हैं। वही दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक छोटा सा लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल पर नहीं हो तो अभी के अभी चैनल को नीचे लाल बटन दबा के सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों ऐसे में आपको opinion poll से संबंधित तमाम जानकारी मिलती रहेगी और इस opinion poll से आपके मन में कोई आशंका हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में आकर हमसे पूछ सकते हैं और हम आपकी कमेंट का हंड्रेड परसेंट रिप्लाई करेंगे। और दोस्तों आप कौन सी पार्टी को सपोर्ट करते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और कमेंट कीजिएगा, अपनी पार्टी का नाम लिखिएगा और आप कौन से राज्य शहर से रहने वाले ये भी बता दीजिएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। आपका दिन बहुत बहुत शुभ हो।